जैसा कि आप जानते हैं कि सल्मान खान सालो बाद बॉलिवुड के दिगज फिल्मेकर संजुलीला बंसाली के साथ फिल्म इंशालला करने वाले थे फिल्म तयार थी, सेट तयार था, हीरो हीरोईन तक तयार थे लेकिन फिल्म के शूटिंग शुरू होने से इन वक्त पहले ही सल्मान ने बंसाली के इस फिल्म को छोड़ने का फैसला किया और ये फिल्म फिर डिबाबंध हो गई लेकिन अब गुड यूस ये है कि बंसाली फिर से एक बार इंशालला को शुरू करने की तयारी में है में पेश करने का मन बना रहे हैं और खबरों के मुताबक फिल्म में सलमान की जगह सूपरस्टार रित्यक वॉशन नज़रा सकते हैं इस बार फिल्म में रित्यक और आलियस साथ नज़राएंगे कटित तौर पर फिल्म एक यंग लड़की और एक एक साथ चाते थे लेगन उनकी फिल्म के स्केड्यूल को देखते हुए वो नहीं चाते कि उनकी फिल्म को नुक्सान है एक सोर्स ने ये भी बताया है कि बंसाली बैजू बावरा से पहले इंशालला जैसे फिल्म को माउंट करना चाते हैं क्योंकि ये ज्यादा मौडर्न फिल्म है फिल्म एज क्याप वाली होगी इसलिए सल्मान और आलिया को फिल्म में कास किया जा रहा था खेर अगर रितिक फिल्म को साइन करते हैं तो पहली बार रितिक और आलिया साथ में काम करेंगे इससे पहले आलिया के अपोजिट फिल्म में शारु खान को कास किया जाने की बात सामने आ रही थी हाला कि ऐसे में अब फिल में रुटिक और आलिया के कास की बाद लगभग तैही मानी जा रही है हाला कि फिलाल बंसाली की टीम की तरफ से इस पर आफिशल कांफिर्मेशन का इंतिजार किया जा रहा है अलगे अब सल्मान की जगा रितिक इंशाला का हिस्सा होंगे इसे लेकर अब सल्मान की फैंस की क्या राय होगी कि देखने वाली बात होगी तब तक आप लोग भी कमेंट सेक्स में बताइए कि इंशाला में सल्मान की जगा अब रित्य को कास करने की जो खबर सामने आई है उस पर क्या है आपकी राए बॉलिवूड की लेटेस्ट न्यूज, गॉसिप, फिल्म रिव्यूज, सॉंग रिव्यूज के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चानल क्रेजी फॉर बॉलिवूड को and yes, don't forget to press the bell icon ताकि हमारे चानल पे आई कोई भी नई information आप बिलकुल भी मिसना कर पाएं